अगर हम MSP की खरीद देखें तो जो कॉंग्रेस के समय मात्र 3,400 क्रोड MSP की खरीद तेलंगाना में होती थी 2014 तक मोदी जी ने उसको बढ़ा के आज 3,400 क्रोड की खरीद के सामने तेलंगाना अकेले में MSP पे 27,000 क्रोड रुपे की खरीद किसानों से केंडर सरकार करती है जिससे लाको लाको किसान को लाब होता है तेलंगाना की सरकार सोचती है कि उन्होंने एक स्कीम किसानों के लिए दी और उसके बाद सिर्फ रश्टाचार करके वो किसानों को ब्रहमित कर सकते हैं कि वो तेलंगाना के सरकार का समर्तन करे के सी आर के टी आर कविता जैसे ब्रश्टाचारी नेताओं का समर्तन करें लेकिन तेलगाना के किसान बहुत समझदार है वो जानते हैं कि राज्य सरकार अगर एक तरफ को देती है तो उससे जादा नुक्सान किसानों का करती है क्योंकि विकास बाकि सब शेत्रों में करने के बदले वो सिर्फ भश्टाचार के उपर अपनी सरकार चलाती है